फ्रेंड, आप आईएएस के दैनिक हिंदी संपादकीय विश्लेषण में आपका हार्दिक स्वागत है। हम आज डिस्कस करते हैं, आर्टिकल की तरफ चलते हैं। यह है पहला आर्टिकल, कॉर्पोरेट टैक्स से को घटाने से संबंधित जो फैसला लिया गया है भारतीय उद्योग जगत, तो उससे काफ़ी मतलब कि सकारात्मक प्रतिक्रिया रही है और काफ़ी मतलब कि इससे अपनी अर्थव्यवस्था को भी काफ़ी बूस्ट मिल मिलेंगे ही। तो इसकी हालांकि डिमांड तो बहुत अरसे से ही कॉर्पोरेट सेक्टर कर रहा था, लेकिन जैसे ही इसमें अपने पिछले उस पर मतलब कि आर्थिक मंदी के दौर पे ये जो ये तो कॉर्पोरेट टैक्स घटाने के जो फैसला लिया गया है सरकार का, तो वर्तमान प्रतिक्रिया, वर्तमान जो स्थितियां हैं तो उसके संदर्भ में काफ़ी इसको सकारात्मक दृष्टिकोण से देखा जा सकता है, क्योंकि वर्तमान समय की ये मांग भी थी। क्योंकि जैसे अपने आप ऑटोमोबाइल सेक्टर है, कोई कई ऐसे सेक्टर हैं जो कि ये मन एकदम से बिल्कुल वहाँ पास मांग ही नहीं जनरेट हो रही, तो एकदम बंद होने की स्थिति पे आ चुके हैं। तो इसलिए सरकार का ये कदम काफ़ी स्वागत योग्य कहा जा सकता है। और जैसे यहाँ पास जो कारोबारी जगत में भी कुछ मतलब कि इससे काफ़ी सकारात्मक दृष्टिकोण से देखा गया है। तो यहाँ पर जो सरकार के हाल ही के जो इम्प्रूवमेंट हुआ है, तो उसके तहत सरकार ने जो है तो कॉर्पोरेट टैक्स जो पहले तीस फीसदी था तो उसको अब जाकर के वर्तमान में बाईस फीसदी कर दिया गया है। तो इसके साथ ही जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की जो नई कंपनी थी उनके लिए जो टैक्स तो पहले पच्चीस फीसदी था, तो अब उसको घटा करके पंद्रह फीसदी कर दिया गया है। तो इससे मतलब मतलब कि उनको काफ़ी रियायत होगा। साथ ही साथ एक इसका यह भी एडवांटेज होगा कि जो कंपनियां वगैरह तो उनको निवेश को भी आकर्षित करने में काफ़ी ये सहायक भी होगा। वहीं विदेशी कंपनियों की भारतीय बाज़ार में एक आकर्षित करने के बेहतर माहौल भी ये जो है तो ये प्रतिक्रियाएँ दे सकती हैं। इससे एक प्रकार से वैश्विक जगत में भी भारत की जो इकोनॉमी उसके प्रति भी सकारात्मक नज़रिया लोगों पे बनेगा और थोड़ा कुछ इससे हमारी जो आर्थिक मंदी का जो ढांचा बन गया तो उसको भी थोड़ा तोड़ने में शायद कुछ हद तक सहायता मिलेगी। हाँ, यहाँ पर सब अपेक्षा ये भी है कि जिस प्रकार से सरकार ने यहाँ पास काम किया तो उद्योग जगत को भी ये सुनिश्चित करना चाहिए कि जो ये जो उनका लाभ मिलेगा तो उसको भी आप आदमी को उसको रोज़गार के तौर पे इन अवसर भी उपलब्ध कराएं। उसी तरह से जैसे कि जो आर्थिक स्थिति उससे जब लोगों को रोज़गार मिलेगा तो उससे डिमांड जनरेट होगी और निश्चित तौर पे इकोनॉमी में उससे भी अपनी बूस्ट करेगी। तो यहाँ पे जैसे कि हालांकि कॉर्पोरेट टैक्स में जो कमी की मांग तो बहुत पहले से ही चल रही थी, लेकिन हालांकि इसमें जो अपने पिछले वर्ष आम बजट जो था उसमें प्रावधान थोड़ा कुछ ज़्यादा मतलब कर दिया गया था, जिससे कि काफ़ी निराशा का भाव कॉर्पोरेट क्षेत्र पे था। तो हालांकि ये वर्तमान समय में इसी को उसी के तहत जो है तो ये जो डिसीज़न लिए गए हैं तो सरकार काफ़ी मतलब स्वागत योग्य कदम है। लेकिन समस्या ये है कि यहाँ पास कुछ मतलब जैसे जो कॉर्पोरेट टैक्स कम कर दिया गया तो उससे जो है तो सरकारी जो खजाना है तो उससे भी 1.4 लाख करोड़ रुपए का मतलब कि ये कमी आएगी इससे। तो वो सरकार को कहीं ना कहीं से तो उसको मैनेज करना ही होगा, तो वो तो होगा। हालांकि ये भी एक ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ ही थी, तो जिसको ज़्यादा करना मतलब कि वर्तमान समय की मांग भी थी। तो उसी के हिसाब से अब इसको जीएसटी के ज़रिए तो अपेक्षित जो राजस्व प्राप्ति नहीं हो पा रही है, तो उसके लिए अब सरकार को कुछ दूसरे सोर्स से भी इनकम जनरेट करने के सोर्स और इसकी भरपाई भी करने के लिए कुछ न कुछ यथोचित कदम तो उठाना ही होगा। तो जो इसी इसीलिए यहाँ पास जो है तो कुछ दो तीन राइटर ने मतलब यहाँ पास आवश्यक कदम सुझाए हैं। जैसे कि यहाँ पास है कि धन की प्राप्ति जो है तो इसकी पूर्ति कहाँ से हो, तो उसके लिए जो समय है तो अब इसके लिए उन्होंने कहा कि जो सरकार है तो उसको विनिवेश प्रक्रिया की तरफ मतलब कि ज़्यादा फोकस करना चाहिए ना। और वहीं पर जो है तो ये जो उद्योग धंधे वगैरह हैं जो कि सार्वजनिक उपक्रम है तो उनमें भी विनिवेश को ज़्यादा मतलब कि बढ़ावा देना देने की बात कर रहे हैं। वहीं जो अपने श्रम श्रम सुधार हैं तो उनको लेकर भी मतलब कि श्रम सुधारों को भी करने की बात, क्योंकि इसके लंबे अरसे से इसकी डिमांड लगातार बनी हुई है कि ये अपने जो वर्तमान के श्रम सुधार तो काफ़ी जटिल प्रक्रियाएँ हैं, तो इससे भी उद्योग क्षेत्र काफ़ी हतोत्साहित होता है। और वहीं जो है तो औद्योगिक विवाद से जुड़े जो जटिल कानून वगैरह तो उनको भी थोड़ा सा सॉर्ट आउट करने की ज़रूरत है, जिससे कि हमारा जो कारोबार कारोबारी जो माहौल है तो बेहतर तरीके से एकदम सुगम प्रक्रिया से संचालित हो सके, जिससे कि काफ़ी मतलब कि इम्प्रूवमेंट होगा। तो इस आर्टिकल में बस इतना ही। नेक्स्ट आर्टिकल चलते हैं। ये नेक्स्ट आर्टिकल ये जो अपना सरकार ने हाल ही में जो डिसीजन लिया है एक सिगरेट को प्रतिबंधित करने से संबंधित, तो उस पर ये फोकस आर्टिकल है। जैसे कि कुछ साल पहले जो है तो जैसे धूम्रपान वगैरह जो होता तो उस पर और जो सिगरेट वगैरह था तो उसकी जगह पे ये जो एक विकल्प के तौर पे ई सिगरेट को लाया गया था। तो इस सिगरेट का मतलब कि लोगों की पहले ये धारणा थी कि इसको मतलब कि इस सिगरेट से क्या होता है कि ज़्यादा नुकसान नहीं होता जैसे नॉर्मल सिगरेट वगैरह से होता है। तो उसकी उसकी जगह पे एक विकल्प के तौर पे इसको रखा गया और तब इसकी एक प्रकार से नॉर्मल ही एक इसको सकारात्मक दृष्टिकोण से प्रस्तुत किया गया कंपनियों के द्वारा। और साथ ही ये भी कहा गया कि जो पारंपरिक ये सिगरेट, पारंपरिक सिगरेट होती हैं उनके बजाय ये ई सिगरेट से जो है तो धूम्रपान से जो मौत भी मतलब कि कम होती हैं, इसका ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। लेकिन ये स्थिति बहुत दिन तक नहीं बन रही है, यानी कि ये जो है तो जो अध्ययन लेटेस्ट किए गए इसके बारे में रिसर्च वगैरह की गई तो इसके जो है तो नकारात्मक परिणाम बहुत ही ज़्यादा देखने को मिले इसके ई सिगरेट के, कि जैसे कि ये अपनी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह है। तो इसीलिए जो है तो कई जगह इसका मतलब कि जैसे ही अध्ययन रिसर्च हुए तो कई देशों में जो ई सिगरेट पर फिर पाबंदी लगाने की बातें भी उठने लगी, आवाज़ें उठने लगी, क्योंकि इसके ज़्यादा मतलब कि दुष्परिणाम देखने को मिले। और साथ ही साथ भारत में भी इसको, इससे संबंधित ये हाल ही के जो डिसीज़न लिया गया है तो मतलब कि काफ़ी स्वागत योग्य इसको माना जा सकता है कि इसको पूरी तरह से प्रतिबंधित कर दिया गया है। ताल्लुक अब ई सिगरेट का प्रतिबंधित यहाँ पर जो है तो उसके ई सिगरेट के उत्पादन पे, उसके बिक्री पे और परिवहन पे, आयात, निर्यात और जमा करने, यहाँ तक वितरण पर भी जो है तो पूरी तरह से पाबंदी लगा दी गई है। तो इस संबंध में जो है तो प्रस्तावित अध्याय जो है तो प्रतिबंध का उल्लंघन जो करेगा तो उसको इसके जगह, इसके साथ ही साथ इसमें जो है तो एक लाख रुपए तक का जुर्माना और प्लस एक साल तक की सज़ा का भी प्रावधान किया गया है। तो ये जो बहुत ही सरकार का एक स्वागत योग्य कदम है जो कि समाज अपने उस पर जो है तो मतलब कि सर, समाज सुधार के दृष्टिकोण से भी कह सकते हैं कि बहुत ही सकारात्मक कदम इसको कहा जा सकता है। और ये जो जो पिछले दिन भी कुछ खबर इससे रिलेटेड आई थी, जो अमेरिका का में जो है तो इसमें कम से कम सात लोगों की मौत की ई सिगरेट के सेवन से हुई थी, उसको कारक माना गया था, जिम्मेदार ई सिगरेट ही थी। तो और वहीं जो है तो अमेरिका में एक अध्ययन भी हुआ था, उसमें भी वहाँ पास दसवीं और बारहवीं कक्षा में पढ़ने वाले स्कूली बच्चे थे, उनमें भी ई सिगरेट पीने का काफ़ी प्रचलन देखने को मिला था। करीब लगभग अस्सी फ़ीसदी प्रचलन जो था तो वो बच्चों में मतलब कि ई सिगरेट का बढ़ा था। तो जिससे जो निचली कक्षाएँ थे तो उनके विद्यार्थी के आंकड़ों में काफ़ी मतलब कि साढ़े अड़तालीस फ़ीसदी की बढ़ोतरी हुई थी, जो कि बहुत ही मतलब अभी से ये इस तरह की लत लगना काफ़ी भयानक स्थिति को प्रदर्शित करता है। तो इसीलिए इन सभी दुष्परिणामों को देखते हुए इस यहाँ पास भी मतलब डिसीज़न सरकार ने लिए। और साथ ही साथ जो है तो ये वो कहने को तो पारंपरिक सिगरेट से ज़्यादा नुकसानदेह नहीं है, लेकिन इसके बहुत ही ज़्यादा नुकसान देखने को मिले थे। तो इसका जैसे कि तथ्य कुछ सामने आया कि सिगरेट में जो ई सिगरेट जो है तो उसमें भी जो है तो निकोटिन जो है तो पारंपरिक सिगरेटों की तरह ही डाला डला होता है। तो इसके जो दुष्प्रभाव हैं तो निश्चित तौर पे स्वाभाविक है कि दुष्प्रभाव तो उसके पड़ेंगे ही। और इसका जो सेवन है तो व्यक्ति की सेहत पर भी नकारात्मक असर भी डालता है। पारंपरिक सिगरेट के ज़रिए जो है तो फिर चाहे ई सिगरेट ही हो, वो दोनों में निकोटिन की मात्रा तो है ही, तो इसमें तो उससे उसको डिनाई नहीं किया जा सकता है कि निकोटिन है तो वो नुकसान निश्चित तौर पे करती ही करती चीज़। तो उसके दुष्परिणाम भी अध्ययनों से देखने को मिले। और वहीं जो कोई व्यक्ति जैसे पारंपरिक सिगरेट की यदि आदत छोड़ देता है तो फिर भी धूम्रपान का जो है तो वैकल्पिक रास्ता तो क्योंकि एक प्रकार एक बार जब लत लग जाती है तो फिर व्यक्ति उस चीज़ को पूरा ही करता है, तो फिर फिर वो ई सिगरेट की बजाय नाम नॉर्मल पर धूम्रपान पे ही आ जाएगा, तो फिर उससे कोई मतलब ख़ास नहीं। तो हाँ ये है कि नए अध्ययन जो है तो इसके खतरे और जोखिम के बारे में मतलब कि एक इंडिकेशन दिए जिससे निजात पा लेना बेहतर था, तो सरकार ने इसके लिए बेहतर कदम भी उठाया है। अब कुछ विशेषज्ञ का कुछ ये मानना भी है कि जो पर्याप्त जो प्रमाण है तो उनकी बुनियाद पर जैसे कि ई सिगरेट जो है तो पीने वाले लोग पारंपरिक सिगरेट का सेवन छोड़ ही देते हैं। इसके उल्टे जो ई सिगरेट है पीने वाले लोग जो हैं तो अन्य रूप में जो तम्बाकू का सेवन करना जारी ही रखेंगे। तो इस संबंध में जो Indian Council of Medical Research की भी कुछ मतलब कि जो Indian Council of Medical Research ने जो है तो ई सिगरेट पर पूरी तरह से पाबंदी लगाने का पहले भी रिकमेंड कर दिया था, सुझाव दिया था अपने इंडियन काउंसिल मेडिकल रिसर्च ने। तो उसी उन्हीं सब रिसर्च वगैरह को देखते हुए सरकार ने मतलब कि ये पाबंदी लगाई, तो ये मतलब काफ़ी बेहतर डिसीजन माना कहा जा सकता है। अब थोड़ा सा हम देखते हैं कि ई सिगरेट के बारे में कुछ कि इसमें क्या है। जैसे कि वर्किंग आप ई सिगरेट कैसे करते हैं, एक तो ये तीन स्टेज पे ये रहती थी, हालांकि ये ज़्यादा यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, बस एक नॉर्मल दिमाग पे एक व्यू टाइप से हो रहा बस, तो जिससे कि हम उसको टेकल कर सकते हैं। इसमें जैसे कि तीन पार्ट होते हैं, तो वही बात है कि इसमें से जैसे इलेक्ट्रॉनिक इसमें निकोटीन होता है, वही जैसे कि system which of electronics cigarettes are the most common prototype deliver as aerosol के थ्रू। जैसे इसमें जैसे यहाँ पास से उसमें कुछ मतलब कि हीट वगैरह होता है, तो जो एरोसॉल होता है तो उसमें से उस एक सॉल्यूशन मिक्स होता है, तो उसी से ये जो होता है निकोटीन उसमें से एरोसॉल के ज़रिए जाता है, तो उसी को मतलब कि वो किया जाता है। इसमें टोबैको वगैरह कंपोनेंट्स वगैरह मिले होते हैं, तो काफ़ी मतलब धीरे धीरे एक प्रकार से एडिक्टिव ही बना देता है। तो जो डब्ल्यू एच ओ का सर्वे भी आया तो उसके अनुसार लगभग सिक्सटी टू कंट्रीज़ में इसका वो प्रयोग हो रहा है। तो लगभग लगभग कह सकते हैं कि इसमें जो फाइव हंड्रेड प्लस ब्रांड्स ये अवेलेबल है, तो ये भी मतलब कि हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा हैजार्ड्स है, तो ये काफ़ी नुकसानदेह है। सरकार का ये कदम भी काफ़ी बेहतर मतलब कि स्वागत योग्य है। तो बस आज के इस आर्टिकल में इतना ही दोस्तों। आज के लिए बस इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। तो बस धन्यवाद।